जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते हैं आज की इस क्लास में। आज दोस्तों आपसे मैं बताने वाला हूं, अगर आपसे भी जानना चाहते हैं कि bihar police 2023 के 1 october के शिफ्ट टू में कैसे कैसे प्रश्न पूछे गए हैं, अगर आपसे के भी दोस्तों अगला प्रश्न अगर अगला एग्जाम है तो आपसे भी किस प्रकार से तैयारी करेंगे ताकि आपसे भी सौ में सौ क्वेश्चन कर करके आएंगे। तो दोस्तों मैं आज आपसे को इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप सभी के जो 1 october के एग्ज़ाम था उसमें कैसे कैसे प्रश्न पूछे गए थे। मैं खुद इस एग्ज़ाम को देने गया था तो मैं आप सभी के साथ अपना एक्सपीरियंस को शेयर करने वाला हूं, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि एक october नहीं एक october के जो शिफ्ट टू के प्रश्न पूछे गए थे, bihar police के एग्जाम के प्रश्न में जो शिफ्ट टू में प्रश्न पूछे गए थे काफ़ी ईजिली प्रश्न पूछे गए थे। जैसा कि मैं आपसे को यहाँ पर बता देना चाहता हूँ कि वहाँ पर दोस्तों टोटल सौ प्रश्न थे। कितने प्रश्न थे? टोटल हंड्रेड प्रश्न थे, जिसमें कि मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि सिर्फ उसमें दस प्रश्न आप सभी के मैथ के थे और दस प्रश्न सिर्फ किसके थे दोस्तों, इंग्लिश के थे। दस प्रश्न इंग्लिश के हुए। उसके बाद आपसे के दस प्रश्न हिंदी के थे और बाकी जो क्वेश्चन था आपसे के जीके और जीएस का प्रश्न था वहाँ पर। लेकिन दोस्तों जो लोग बोलते कि काफ़ी टफ प्रश्न आ रहा है तो ऐसा कोई भी बात नहीं, आपसे के जो सारे प्रश्न हैं काफ़ी इजीली प्रश्न पूछे जा रहे हैं। क्वेश्चन की बात करें कि क्वेश्चन कैसे कैसे आपसे के एग्जाम में पूछा गया और किन टॉपिक से प्रश्न पूछा गया था, तो मैं आपसे बता देना चाहता हूं कि आप सभी के हर एक टॉपिक से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। सबसे पहले तो आप सभी के एक प्रश्न अनुच्छेद से पूछा था। किससे? अनुच्छेद से प्रश्न पूछा था, जो कि राज्य नीति से था। राज्य नीति से एक प्रश्न पूछा गया था अनुच्छेद के। उसके बाद बात करें कि दूसरा प्रश्न कैसा पूछा गया था, तो दूसरा प्रश्न आपसे पूछा था कि सबसे कठोर धातु कौन सा होता है। सबसे सबसे कठोर धातु के बारे में पूछा था, सबसे कठोर धातु कि सबसे कठोर धातु कौन सा है। उसमें आपसे एक ऑप्शन दिया था लोहा, सोना, प्लेटिनम और कुछ करके एक ऑप्शन दिया था, जिसमें कि आपसे कि ये भी प्रश्न एग्जाम में पूछे गए थे। उसके बाद बात करें कि तीसरा प्रश्न कैसा पूछा था, तो तीसरा प्रश्न पूछा था हड़प्पा सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता से फ्रेंड्स आपसे के एक प्रश्न हंड्रेड परसेंट आपसे के आने वाले bihar police के एग्जाम में भी एक प्रश्न आपसे के पूछे जाएंगे, तो आपसे भी इस टॉपिक को क्लियर कर लीजिएगा कि हड़प्पा सभ्यता के कैसे कैसे प्रश्न आपसे के पूछे जाएंगे, ठीक है ना। तो हड़प्पा सभ्यता से भी आपसे के एक प्रश्न पूछे जाएंगे। उसके बाद बात करें आपसे के जो चौथा प्रश्न पूछा था एग्जाम में कि जो हमारा जो ध्वज होता है, ध्वज की बात करें तो उसमें तिलियों की संख्या कितना होता है, तिलियों की संख्या कितना होता है, उससे एक प्रश्न पूछा था कि तिलियों की संख्या कितना होता है। उसके बाद बात करें आपसे के करेंट अफेयर से फ्रेंड्स आपसे के तीन प्रश्न पूछे जा रहे हैं एग्जाम में। जो bihar police के जो एग्जाम दिए जा रहे हैं अभी फिलहाल में, उसमें आपसे के तीन करेंट अफेयर्स के प्रश्न हंड्रेड परसेंट आपसे के एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो आपसे जो नया वाला करेंट अफेयर्स होगा उसको आपसे एक बार देख लीजिएगा कि इस बार जो करेंट अफेयर्स के प्रश्न पूछा था नरेंद्र मोदी से पूछा था बीमा योजना से करके, और जो दूसरा प्रश्न पूछा था पद्मश्री से पूछा था कि दो हज़ार तेईस में, दो हज़ार में किस हस्तियों को पद्मश्री से नवाजा गया है, ये भी प्रश्न आपसे कि एक बना ही बना था एग्जाम में, ठीक है ना। उसके बाद बात करें जो जीएस का एक क्वेश्चन हमें याद है, जो कि मैं आपसे को बता देना चाहता हूँ। जीएस का एक प्रश्न पूछा था, जो खगोलीय दूरबीन होता है, कौन सा, जो खगोलीय दूरबीन होता है, खगोलीय, वो कैसा प्रतिबिंब बनाता है। तो खगोलीय दूरबीन से एक प्रश्न पूछा था कि कैसा आप के जो प्रतिबिंब वो बनाता है, खगोलीय दूरबीन कैसा प्रतिबिंब बनाता है, ठीक है। क्वेश्चन काफ़ी इजीली पूछे जा रहे हैं, आपसे घबराना नहीं एग्जाम में जाते समय। आपसे टोटली आपसे को एडमिट कार्ड के साथ एडमिट कार्ड लेकर जाना है और एक आधार कार्ड लेकर के जाना है। क्या लेकर जाना है? आधार कार्ड को लेकर के जाना है। उसके बाद जो प्रश्न पूछा था कि सबसे बेस्ट कंडक्टर कौन सा होता है, कंडक्टर, कंडक्टर से भी आपसे एक प्रश्न पूछा गया था कि सबसे बेस्ट कंडक्टर कौन सा होता है, जिसमें नाइक्रोम, क्रोमियम ऐसे कुछ करके आपसे के प्रश्न दिया गया था आपसे के एग्जाम में, ठीक है ना। तो ऐसे एकदम नॉर्मल प्रश्न पूछा जा रहा था। अगर हम मैथ की बात करें कि मैथ का प्रश्न कैसा पूछा गया था, तो मैं आपसे बता देना चाहता हूँ कि जो मैथ का जो दस प्रश्न पूछा गया था आप सभी के टेंथ लेवल पर प्रश्न पूछा गया था। किस लेवल पर था? तो टेंथ लेवल पर था। जो पहला प्रश्न हमारा था उसमें था कि ऐसे दिया था, टेन का मान दिया था और इसका ये अस्सी दिया था, अस्सी मीटर, और इसकी ऊंचाई ज्ञात करना था, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक प्रश्न पूछा गया था जो कि टेन थीटा का मान लगा करके आपका बनाना था, जो कि टेंथ लेवल का एकदम बेसिक क्वेश्चन था, ठीक है ना। ये तो हो गया त्रिकोणमिति का प्रश्न। एक और त्रिकोणमिति का प्रश्न आपसे के एग्जाम में बना था कि ऐसे दिया था कि फोर दिया था और साइन थीटा और माइनस कॉस थीटा दिया था, बटा में करके फोर बटा में साइन और प्लस करके कॉस थीटा दिया था, जिसका कि मान आपसे को ज्ञात करना था। इसमें और कुछ दिया था, यहाँ पर टेन थीटा बटा में तीन बटा में चार दिया था और इसका मान ज्ञात करके और इसका मान ज्ञात करना था आप सभी की। ये भी प्रश्न एग्जाम में पूछा गया था। तो आपसे देख सकते हैं कितना इजीली प्रश्न आपसे के एग्जाम में बन रहे हैं। उसके बाद एक पेपर कटिंग का क्वेश्चन दिया था, पेपर कट का क्वेश्चन दिया था, जिसमें कि यहाँ पर ऐसे बनाया हुआ था और इसका प्रश्न छोड़ करके इन सभी में दिया था और इसका आंसर बनाना था। आपसे एक रीजनिंग के भी एक प्रश्न पूछे जा रहे हैं, जो कि वो बैठने वाला है कि मान के चलते चार व्यक्ति ऐसे बैठ गए, एक व्यक्ति ऐसे बैठ गया, तो कौन सा स्थान पर आ रहा है, एक प्रश्न इससे भी बना था। तो आपसे क्वेश्चन काफ़ी इजीली पूछे जा रहे हैं। अगले एग्जाम में अगर आपसे भी देना चाहते हैं तो अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करके जाइएगा, हर एक टॉपिक को कवर अप कर लीजिएगा, जिससे कि आपका भी एग्जाम सौ में सौ जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। अगर आपसे कोई भी डाउट हो तो आपसे कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video.